अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, क्या आपके पार्टनर की एनर्जीज़ रहेंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप जून मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को काफ़ी हद तक बेहतर कर सकते हैं, तो let me tell you, I am Kiran Shahpuri and I am a tarot card reader, astrologer, psychologist, NLP practitioner, hypnotherapist and a relationship expert. और ये आप लोगों के लिए जून 2023 की लव Tarot reading है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, आपके नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो इंतज़ार किस बात का है, चलिए जी आपकी लव लाइफ जून मंथ के लिए देखते हैं। तो चलिए टॉरस, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज़ देखेंगे, सेकंड सेट में आपके पार्टनर की एनर्जीज़ देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं टॉरस, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है इंटीग्रिटी। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में टॉरस आपके मन में बहुत एक ख्याल आ सकता है कि आपने बहुत लॉयल्टी, बहुत ऑनेस्टी के साथ इस रिलेशनशिप को निभाया, आपने हर चीज़ मॉरल वैल्यूज़, एथिक्स को माइंड में रखते हुए करा। और कहीं देखिए यहाँ पे फेयरवेल का कार्ड कहता है कि इसी चीज़ को या फिर किसी भी चीज़ को मिड जून में टाटा बाय बाय करके एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं। यहाँ पे देखिए सब टॉरस के लिए डिफ़र करेगा आ, किस चीज़ को आप टाटा बाय बाय करना चाह रहे हैं, क्योंकि फेयरवेल का कार्ड इंटीग्रिटी के कार्ड के साथ में है, तो हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई too much of loyalty, too much of honesty भी कहीं एक परेशानी का रीज़न रही, या फिर जिसने किसी लेवल पे किसी तरीके से आपको परेशान किया, तो अब too much of honesty, too much of loyalty आप नहीं रखना चाह रहे हैं, इसको आप टाटा बाय बाय करना चाह रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ टॉरस कि आप डिसलॉयल हो रहे हैं, आप you know cheating कर रहे हैं, प्लीज़ मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ। बट येस, अगर टू मच आप लॉयल, टू मच आप ऑनेस्ट हो रहे थे, टू मच हर चीज़ को आप you know ethically करना चाह रहे थे, तो उसको आप टाटा बाय बाय करना चाह रहे हैं। कुछ टॉरस के लिए ये भी हो सकता है कि आप किसी जगह को, किसी आदत को, किसी बिहेवियर को टाटा बाय बाय करके अपने पार्टनर के साथ एक कॉन्क्रीट रियलिस्टिक लेवल पे रिलेशनशिप शुरू करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी इश्यूज़ मसले हैं उनको टाटा बाय बाय करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है अपने पार्टनर को ही टाटा बाय बाय करना चाह रहे हैं। और देखिए मिड जून तक के लिए बहुत एक प्रैक्टिकल, बहुत एक रियलिस्टिक तरीके से आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं।
इनफैक्ट देखिए जून स्टार्टिंग में एक इमेच्योर प्रैक्टिकलिटी, एक इमेच्योर ज़िद रहती हुई दिख रही है। एंड मिड जून के लिए अगेन एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आप करना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए मिड जून तक अगेन मैं कहूँगी commitment, stability, security, practicality, realistic तरीके से चीज़ों को करना एक फोकस आपका रह रहा है। लेकिन एंड जून में एक कंप्लीट शिफ्ट आपकी एनर्जीज में आता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे the fool, love and lace, innocence के कार्ड्स कहते हैं कि आपको लग रहा है कि बस सब छोड़ दो सब कुछ, अब you know ना तो फ्यूचर की सोचो ना पास्ट की सोचो, करंट मोमेंट पे फोकस करके इस मोमेंट को अच्छे से एंजॉय करो। और कहीं देखिए मिड जून के बाद से आप कोई बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर नहीं लेना चाह रहे हैं। यहाँ पे देखिए कुछ टॉरस के लिए हो सकता है कि एक बहुत केयर फ्री सा एटीट्यूड आता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे देखिए अगेन मिड जून तक आप बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ले रहे थे, बहुत ज़्यादा एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे थे, वहीं एंड जून में आप बहुत केयर फ्री होते हुए दिख रहे हैं। कुछ टॉरस के लिए ये भी हो सकता है कि इन द प्रोसेस केयरलेस हो रहे हैं, इमेच्योर हो रहे हैं, बट आपके मन में ऐसा आ रहा है कि बस अब you know और मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं लेनी है, मैं केयर फ्री रहना चाहता हूँ, चाहती हूँ, और बस अब मेरे को ना फ्यूचर के बारे में भी नहीं सोचना है, पास्ट के बारे में भी नहीं सोचना है, करंट मोमेंट को एंजॉय करना है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज टॉरस आपकी जून मंथ में रहती हुई ओवरऑल दिख रही हैं। और अब देखते हैं टॉरस के आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके पार्टनर के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज हैं। ये कॉन्फ्लिक्ट भी सब टॉरस के पार्टनर के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि मन में किसी चीज़ की दुविधा है, मन में किसी चीज़ की उलझन है। कुछ टॉरस के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नल लेवल के लिए छोटे-मोटे इश्यूज़ हैं, छोटे-मोटे मसले हैं जो आपको परेशान कर रहे हैं, और देखिए इसीलिए आप चीज़ों को बहुत कैजुअल रख रहे हैं, आप you know बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर नहीं ले रहे हैं, या फिर कमिटमेंट स्टेबिलिटी की भी इतनी बात नहीं कर रहे हैं, या फिर देखिए इसी से ही रिलेटेड एक कॉन्फ्लिक्ट रह रही है कि कमिटमेंट होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, चीज़ों को कैजुअल रखना चाहिए नहीं रखना चाहिए। तो देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। और देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई मिस्टेक टॉरस आपके पार्टनर से हुई या फिर आपसे हुई, उस पे पीछे आपके पार्टनर टॉरस बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे थे, और कहीं मिड जून में आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि भाई अब बहुत हो गया, अब जो चीज़ें अच्छी हैं ना इस रिलेशनशिप में उसको देखा जाए। और देखिए हो सकता है कि वो पीछे बहुत you know किसी गलती, किसी मिस्टेक या जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही थी उन पे फोकस कर रहे थे, और इसीलिए भी एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज थी। तो जो भी हो आपके पार्टनर की एनर्जीज़ में एक पॉजिटिव शिफ्ट आता हुआ दिख रहा है। वो चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं या फिर से मैं कहूँगी जो चीज़ें अच्छी हैं, ठीक हैं, उन पे फोकस करके चीज़ों को इम्प्रूव करना चाह रहे हैं। क्योंकि देखिए मन ही मन उनको बहुत ज़्यादा लग रहा है कि वो अटके हुए हैं, वो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। वो बहुत एफर्ट करके कोशिश करते हैं, आगे बढ़ते हैं और थोड़े टाइम बाद फिर you know उसी जगह पे अपने आप को पाते हैं। और देखिए ये सब टॉरस के पार्टनर के लिए डिफ़र कर सकता है या फिर इन एनर्जीज़ के पीछे रीज़न सब टॉरस के पार्टनर के लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी चीज़ से मूव ऑन करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स का कार्ड भी इसी एनर्जी को कंफर्म करता है कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट चाह रहे हैं। कुछ टॉरस के पार्टनर के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा लग रहा है कि चीज़ें एक ही जगह पे गोल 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 घूम रही हैं। लेकिन देखिए ऐसा चाह तो रहे हैं लेकिन नेक्स्ट लेवल पर लेकर नहीं जा पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप में से मूव ऑन करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी तरीके के चेंजेस you know इस रिलेशनशिप में या फिर इस रिलेशनशिप से चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए देखिए कुछ प्रॉमिस या तो वो खुद से कर रहे हैं, आपसे कर रहे हैं, लेकिन कहीं देखिए उस प्रॉमिस को भी उस तरीके से वो नहीं निभा पा रहे हैं या फिर उस प्रॉमिस पे कायम नहीं हो पा रहे हैं, या फिर उनको ऐसा लग रहा है टॉरस कि आपने अपना वो प्रॉमिस नहीं रखा। फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, सब टॉरस के पार्टनर के लिए डिफ़र कर सकता है, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से देखें टॉरस आपके पार्टनर की एनर्जीज, तो आपके पार्टनर कहीं एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रख के किसी चीज़ से मूव ऑन करना चाह रहे हैं या फिर एक मूवमेंट इस रिलेशनशिप में चाह रहे हैं और एक प्रॉमिस या तो आपसे कर रहे हैं या फिर एक प्रॉमिस आपसे इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं टॉरस की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून मंथ के लिए सबसे पहला कार्ड है टू ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड भी कहीं बहुत कॉन्फिडेंस की बात करता है। तो टॉरस जो भी आप दोनों की एनर्जी रहें, कहीं जून स्टार्टिंग में आप लोग इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, आप उसी से रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं, उसी से रिलेटेड बातचीत कर रहे हैं, और कुछ टॉरस और उनके पार्टनर के लिए हो सकता है कि उसी से रिलेटेड कोई डिसीजन, कोई चॉइस भी ले रहे हैं। डीपर लेवल के लिए हनीमून अर्ली स्टेजेस का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है ये जो एक you know next steps आप लोग लेना चाह रहे हैं, आप लोग इसको एंजॉय कर रहे हैं, या फिर हनीमून से रिलेटेड, वेकेशन पे जाने से रिलेटेड। देखिए हनीमून वो पीरियड होता है जब शादी के बाद लोग घूमने जाते हैं, लेकिन ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पर हो सकता है बहुत सारे टॉरस की शादी ना हुई हो जो ये रीडिंग देख रहे हैं, तो यहाँ पे सिंपली हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे के साथ घूमने जाना चाहते हैं, कोई वेकेशन एंजॉय करना चाहते हैं और उसी से रिलेटेड प्लानिंग हो रही है, उसी से रिलेटेड you know discussion हो रहा है, उसी से रिलेटेड कोई चॉइस, कोई डिसीजन आप लोग ले रहे हैं। और अर्ली स्टेजेस देखिए कुछ टॉरस के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि ये रिलेशनशिप अभी शुरू हुआ है तो कुछ चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं या फिर कुछ चीज़ों पे इतनी अटेंशन नहीं दे रहे हैं। अगेन ये जनरल रीडिंग है तो सब टॉरस और उनके पार्टनर के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है। ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि कहीं घूमने की एक प्लानिंग टॉरस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड देखिए हो सकता है कि you know जानकारी हासिल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, एक क्यूरियोसिटी है, एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन माइनर लेवल पे रह रहा है और आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक का कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड रह रहा है। और देखिए सरफेस लेवल के लिए ज़रूर एक इरिटेशन, एक frustration, minor irritation, minor frustration Taurus रहती हुई दिख रही है, लेकिन डीपर लेवल के लिए सीक्रेट एडमायरर का कार्ड कह रहा है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक you know दूसरे जन को एडमायर कर रहे हैं और खुल के इस चीज़ को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। मैं ये भी कह सकती हूँ कि जिस तरीके से एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं उस तरीके से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, कम्युनिकेट कुछ और हो रहा है या फिर जाहिर नहीं होने दे रहे हैं। और कहीं देखिए एक इमेच्योर एनर्जीज़ भी इस रिलेशनशिप में रहती हुई दिख रही हैं। हालांकि ये इमेच्योर एनर्जीज़ आप दोनों में से किसी एक की भी रह सकती हैं, लेकिन टॉरस आपकी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं क्योंकि आपके लिए page of pentacles and the fool के कार्ड्स हैं। एंड देखिए एंड जून के लिए यहाँ पे gamble and eight of pentacles reverse के कार्ड कहते हैं कि किसी तरीके का रिस्क, किसी तरीके का चांस आप लोग लेना चाह रहे हैं या फिर आपको लग रहा है कि जो भी आप चाह रहे हैं उससे रिलेटेड लेना पड़ेगा। और यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो ओवर एफर्ट कर रहे हैं, ओवर मेहनत कर रहे हैं, या फिर देखिए वो मेहनत, वो एफर्ट नहीं करना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे भी सब टॉरस और उनके पार्टनर के लिए डिफर करेगा, लेकिन देखिए क्योंकि एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड गैम्बल के ऊपर है तो हो सकता है कि ये चांस, ये रिस्क लेने से ही रिलेटेड कुछ टॉरस और उनके पार्टनर you know थोड़ा सा हेजिटेट कर रहे हैं, थोड़ा सा अवॉइड कर रहे हैं और इसीलिए एफर्ट नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि वो रिस्क, वो चांस आप लोग लेना चाह रहे हैं और एक एफर्ट, एक मेहनत कर रहे हैं। देखिए, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो एक बैलेंस्ड एनर्जीज नहीं दिख रही हैं। ये चांस, ये रिस्क सब टॉरस और उनके पार्टनर के लिए डिफर कर सकता है, जो कि लेना चाह रहे हैं या आपको लग रहा है लेना पड़ेगा। लेकिन क्योंकि यहाँ पर देखिए हनीमून का कार्ड है तो हो सकता है घूमने जाने से रिलेटेड कुछ टॉरस ले रहे हैं या फिर आगे बढ़ने से रिलेटेड, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करने से रिलेटेड ले रहे हैं। यानी कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा है कि भाई इस रिलेशनशिप को अगर आगे लेकर जाना है तो कुछ रिस्क इन्वॉल्व हैं और कुछ टॉरस हो सकता है ओवर एफर्ट कर रहे हैं और ये रिस्क ले रहे हैं। कुछ टॉरस के लिए हो सकता है कि वो थोड़ा हेजिटेट कर रहे हैं। एंड ये था टॉरस आप लोगों के लिए जून 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।